Good morning to all, सभी को सुप्रभात। आज है month 31 August, that means the last day of the month. Normally यहाँ पे हमें आज फर्स्ट बुक को भी कंप्लीट करना है। मैं कोई नया सिलेबस स्टार्ट नहीं करूँगा। हाँ, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन ज़रूर होगा सेकंड वाली बुक का। फर्स्ट वाली बुक में हमारे पास 6 चैप्टर थे और सेकंड बुक में हमारे पास 7 चैप्टर हैं। That means हमें ज़्यादा पढ़ना है। बट अगर हम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हमने लगभग 45% सिलेबस कवर कर लिया है। ओके, तो अभी हमें और पढ़ना है, बट हमारे पास काफ़ी प्री नॉलेज आ चुका है कैलकुलस का 5 और 6 चैप्टर से। तो 7 8 चैप्टर थोड़ी सी स्पीड में बहुत अच्छे से ख़त्म होते हैं। तो सेकंड बुक ज़्यादा स्कोरिंग है अगर हम कंपेयर कर लें फर्स्ट बुक से, तो सेकंड बुक में ज़्यादा स्कोर बनते हैं। बट अगर आपका स्कोर 90 प्लस है तो आपको दोनों ही बुक को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी होगी। ओके, स्टूडेंट सेक्शन में चलते हैं। तो 26 क्वेश्चंस, uh, आदित्य की प्रॉब्लम थी और ये एक अच्छी प्रॉब्लम है और बहुत कम स्टूडेंट, uh, की प्रॉब्लम्स आई है। चैप्टर नंबर 6.5 और मिसलेनियस मैंने पहले भी बोला था, काफ़ी कुछ मैंने किया है, काफ़ी कुछ आपको होमवर्क है। तो 26 को डिस्कस करते हैं, एक अच्छा क्वेश्चन है और यहाँ पे प्रॉब्लम आएगी अगर आप करोगे कैलकुलेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, कॉन्सेप्ट पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती क्वेश्चन नंबर 26 में। तो look at the question number 26, show that the semi vertical angle of right circular cone. देखो सेमी वर्टिकल का 25 भी क्वेश्चन था जो मैंने कर दिया है, but this is the different, little bit different. और दोनों आप देख लो, यहाँ पे 25 में स्लैंट हाइट गिवन थी, एल फिक्स था। यहाँ पे क्या है, show that the semi vertical angle of right circular cone of given surface area. यहाँ पे सरफेस एरिया फिक्स है, जो मटेरियल यूज हुआ है सिलेंडर को, कोन को फॉर्म करने में, सॉरी that is fix. आपको मटेरियल फिक्स है तो आप मैक्सिमम वॉल्यूम जब बनाओगे उससे तो जो सेमी वर्टिकल एंगल होगा that is sine inverse one by three. Clear? So this is the whole of the question. Question I think आप समझ गए होंगे। इसके सॉल्यूशंस पे चलते हैं। सॉल्यूशंस के बाद हम डिस्कस करेंगे। सॉल्यूशन के बाद हम पहले तो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे। आफ्टर that जो आपका टेस्ट हुआ था उसके सॉल्यूशंस डिस्कस करेंगे। एंड then आपको आज दिखाएंगे कि गूगल, गूगल क्लासरूम में आपने अभी तक कितने असाइनमेंट सबमिट किए हैं, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये थर्ड टास्क होगी हमारी असाइनमेंट का रिप्रेजेंटेशन। आपको सीधा गूगल क्लासरूम में ले चलूँगा और दिखाऊंगा कि कहाँ पे किस, स्पेशली उन स्टूडेंट्स के जिन्होंने शायद ही एक, एक या दो असाइनमेंट्स सबमिट किया है। चैप्टर नंबर 5 और 6 की बात मैं करूँगा, क्योंकि इसके पहले तो हमने यूट्यूब पे किया था तो आप मुझे पर्सनली ईमेल करते थे, काफ़ी स्टूडेंट्स के आए भी थे और वहाँ पे मैंने मार्क्स भी दिए थे।
तो अब मैं एकदम आपको बता देना चाहूँगा कि जैसा आप वर्क करोगे वैसा ही आपके इंटरनल मार्क्स रिफ्लेक्ट होंगे। और आगे भी ऐसा नहीं कि इंटरनल मार्क्स मैंने किसी को ज़्यादा दे दिए तो आप फाइनल एग्ज़ाम में भी ज़्यादा ले आओगे, वो आपकी हैबिट में हो जाता है, आपकी आदतें वैसी ही हो जाती हैं, उतने ही मार्क्स आपके मिलते हैं। तो थोड़ा सा सीरियस हो जाओ, और अभी भी टाइम है। कुछ स्टूडेंट्स ने, और जो ये बीच बीच में मुझे बोलते रहते हो ना सर ओपन नहीं हो रहा, पीडीएफ नहीं खुल रही, अगर एक स्टूडेंट ने सबमिट किया that means open भी हो रहा है और पीडीएफ भी खुल रही है। तो आप थोड़ा सा टेक्नोलॉजी या तो आप सीखना नहीं चाहते हो, क्योंकि कुछ लोग अभी भी इमेजेस भेज रहे हैं, आप पीडीएफ में कन्वर्ट करके उसे भेजिए, that is acceptable. Okay, so कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो बता दिया करो। सितंबर में फर्स्ट वाली बुक का टेस्ट होगा, सितंबर मिड में के आसपास आपको बताया जाएगा, मिड या फिर सितंबर लास्ट के आसपास, मतलब सितंबर में आपका एक टेस्ट हो जाएगा, that is complete first book in case of mathematics. Okay, बाकी सब्जेक्ट का कंसर्न टीचर बताएंगे, मेरा फर्स्ट बुक से पूरा कंप्लीट टेस्ट होगा। सो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन ये ऐसा क्वेश्चन है, this is cone, we have to show that if S is the fix, S means surface area and the surface area of the cone is pi r square plus CSA, that is pi r L. तो सरफेस एरिया की जब बात होती है तो we consider total surface area, unless until ये ना बोला गया हो CSA, तो टोटल सरफेस एरिया ही मैं लिखूंगा। And again we have to maximize volume, ये हमारा टारगेट है one by three pi r square h. अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ रही है, इस क्वेश्चन में जो प्रॉब्लम हुई है, क्यों इस क्वेश्चन में अगर किसी को प्रॉब्लम हो रही है तो उसका रीज़न क्या है, आपका कॉन्सेप्ट तो क्लियर है। अब यहाँ पे देखो आर है और एच है, टू वेरिएबल प्रॉब्लम है, एक को हम जनरली रिप्लेस कर देते हैं, बट यहाँ पे आ रहा है रिप्लेसमेंट जब आप करने के लिए जा रहे हो तो यहाँ पे आर और एल आ गए, एस तो है ही नहीं, तो that means पहले एल एच को चेंज करो एल के फॉर्म में। यहाँ पे इनडायरेक्टली थ्री वेरिएबल्स हो गए, आर भी हो गया, एच भी हो गया और R H and L. But R और एच में भी इंटरकनेक्शन है, R square plus H square is equal to L square, you know this, look at this, ये देखना, this is L, this is H and this is R, this is right angle triangle and the same Pythagoras आप यूज करके R square plus H square is equal to L square you can say. So यहाँ से आप ये आइडेंटिटी यूज़ करोगे। ओके, अब इन इक्वेशंस का, एस का, बी वाले का और R square plus H square is equal to L square, इन तीनों का यूज़ करेंगे और हम बी को, टारगेट तो हमारा बी है, मैक्सिमाइज मिनिमाइज उसी को करना है, तो हम उसको हम कन्वर्ट करेंगे। देखते हैं यही कन्वर्जन आपको कुछ लोगों को प्रॉब्लम क्रिएट किया होगा, अगर आपने क्वेश्चंस किए होंगे, नहीं किए होंगे तो फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं। सबसे अच्छा है कि कोई कोई क्वेश्चन ही ना करो, कोई प्रॉब्लम ही नहीं आएगी आपको ना, तो वो सबसे बेटर ऑप्शन तो यही है। ओके, सो एल की वैल्यू अगर आप यहाँ से फर्स्ट वाले इक्वेशन से एल फाइंड आउट कर लो, देखना, so L is equal to S minus pi R square upon pi R, this is the value of L. ये काफ़ी यूजफुल है, से this is equation one. अच्छा, वॉल्यूम का फार्मूला भी है, अब वॉल्यूम वाले फार्मूले को मैं थोड़ा सा अपने टारगेट पे आ जाते हैं। One by three pi R square, in the place of H I can write L square minus R square. Okay, अब एल की वैल्यू अगर आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट करो वन से, then V is equal to one by three pi R square in place of L S minus pi R square upon pi R minus R square. L square है तो this is whole square. So ये सब्सटीट्यूशन थोड़ा ध्यान से करना। यहाँ पे देखो डिनोमिनेटर में पाई स्क्वायर are square होगा, मैं इसको सिंप्लीफाई कर लेता हूँ होल स्क्वायर जब करोगे। So B is equal to one by three pi R square and we have root of L square है, इसको सिंप्लीफाई कर लो। So we have S square plus pi square R की power four A square plus B square. देखो एस स्क्वायर हो जाएगा ये, ये पाई स्क्वायर are की power four minus two S pi R square minus two S pi R square minus minus R square. यहाँ पे डिवीज़न किसके साथ में है, pi square R square, pi R था उसका होल स्क्वायर, देखो पाई आर है डिनोमिनेटर में और उसका होल स्क्वायर। अब ये जब आप सिंप्लीफाई करोगे, ये भी अंडर रूट में ही है, कंप्लीट यहाँ तक अंडर रूट से। अब इसका बी स्क्वायर निकाल लो। मैंने एक स्टार्टिंग में आपको ट्वेंटी फोर्थ वाली क्लास में बताया होगा कि अगर किसी फंक्शंस को मैक्सिमाइज करना है, फंक्शन अंडर रूट में है, तो सिंपल ये एग्जाम्पल बताया था, एफ एक्स को मैक्सिमाइज करना है रूट एफ एक्स को, तो हम एफ एक्स को मैक्सिमाइज कर दें तो रूट एफ एक्स भी मैक्सिमाइज हो जाएगा। ओके, तो वही कॉन्सेप्ट यूज़ करते हैं। That means B को अगर मुझे मैक्सिमा करना है तो बी स्क्वायर को ही मैक्सिमा कर दें। ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि अंडर रूट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो बी स्क्वायर कर लेते हैं। This is one by nine pi square r to the power four, r to the power four, और यहाँ पे है s square plus pi square r की power four minus two s pi r square minus pi square r to the power four divided pi square r square. ये टर्म्स कैंसिल आउट हो गए। Okay, so next what we have, b square is equal to b square is equal to one by nine, one by three था होल स्क्वायर हुआ है, one by nine pi square r to the power four pi square, यहाँ पे देखना आप, pi square r to the power four and inside bracket this is s square minus two s pi r square upon pi square r square. This is overall picture. आराम से करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट क्वेश्चंस में थोड़ी सी कैलकुलेशन है, कॉन्सेप्ट तो वही है। अभी भी हम सिंप्लीफिकेशन की तरफ बढ़े। अब ये ओवरऑल आप देख सकते हो बी स्क्वायर किस फॉर्मेट में हो गया है, एस कांस्टेंट है, पाई कांस्टेंट है, नाइन कांस्टेंट है, सिर्फ r is variable. That means ये रेडी टू डिफ्रेंशिएट हो चुका है, बट थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। आफ्टर सिंप्लीफिकेशन वन बाई नाइन, ये pi square pi square cancel हो गया। Okay, pi square pi square cancel, r square that is r to the power four that is r square, and finally s square minus two s pi r square. देख रहे होंगे आप, एकदम सिंप्लीफाई हो चुका है। अब बी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन करेंगे। आप ये बिल्कुल मत सोचना कि बी स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन करोगे तो टू बी एम मैं लिखूंगा। B square as a function है, इसी को डिफ्रेंशिएट कर देंगे कंप्लीट, ऐसे ही छोड़ देंगे आप b square upon d r. क्योंकि बी स्क्वायर मैक्सिमाइज होगा तो बी भी मैक्सिमाइज होगा। एक सिंपल कॉन्सेप्ट आप समझ लो। अब जब आपने उसको डिफ्रेंशिएट किया, यहाँ पे देख लो, ये डिफ्रेंशिएशन आप ईजिली कर सकते हैं और मैं आपको करके भी बता दे रहा हूँ। एक्चुअली यहीं पे सिंप्लीफाई कर लो, किसी को कन्फ्यूजन होगा, क्योंकि नेक्स्ट स्टेप मैं डायरेक्ट लिखने वाला हूँ। यहाँ पे एस स्क्वायर आर स्क्वायर हो गया और यहाँ पे two s pi r to the power four हो गया। This is the complete. अब now you can differentiate, that is one by nine, one by nine R square का differentiation two R S square तो पहले ही था, देखना एस स्क्वायर पहले ही है, minus two S pi R to the power four का differentiation four R cube. Okay, now maximise common is S common है, टू आर एस कॉमन है, ये देखना टू आर एस यहाँ भी है, यहाँ पे टू एस और आर कॉमन है, तो two R S by nine common, and what we have, we have S minus four pi R square. This is, ये बहुत ध्यान से करना क्योंकि इसी पे आपको मालूम है पॉइंट ऑफ मैक्सिमा और मिनिमा, इसी से सारे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। और ये सेकंड डेरिवेटिव कुछ लोग यहाँ पे समझ रहे हैं, ये अभी मैंने फर्स्ट डेरिवेटिव ही फाइंड आउट किया है। सो, हमारे पास है क्रिटिकल पॉइंट के लिए हम फाइंड आउट करेंगे ज़ीरो के equal, and that is two R S by nine inside S minus four pi R square is equal to zero. अब यहाँ से लेफ्ट हैंड, आ, दो फैक्टर्स हो गए, ये फैक्टर ज़ीरो होगा तो S is equal to four pi R square, basically R square is equal to S upon four pi. इसको ऐसे ही आप यहीं पे कर दिया, मैं आर स्क्वायर का डायरेक्ट यूज़ कर लेंगे। That means R is equal to under root S upon four pi is the point of maxima और मिनिमा। अब सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट भी आप करोगे, ऑफकोर्स जब आप सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट करोगे तो वहाँ से और ज़्यादा पिक्चर क्लियर हो जाएगी। और आपको पहले से पता है, इतनी देर से करते आए हो कि सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट में ये नेगेटिव ही आएगा। सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट भी कर लेते हैं। डेरिवेटिव ऑफ, ये फर्स्ट डेरिवेटिव था D two B square upon D R two. B square को आप यहाँ से कंसंट्रेशन मत अपना चेंज करना, बी स्क्वायर एक टारगेट है, उसको हम डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं two times, that is D two B square upon D R two. Again the differentiation of first derivative, first derivative देखिए यहाँ से ले लेते हैं, ये हमारा फर्स्ट डेरिवेटिव है। ओके, यहाँ से कर लो, यही तो मल्टीप्लिकेशन के बाद में था, बाद में मैंने हमने कॉमन ले लिया था। तो यहाँ पे आप जब फर्स्ट डेरिवेटिव लोगे तो आर का डेरिवेटिव वन, तो two S square, so one by nine two S square minus Four are cube का डेरिवेटिव क्या हो जाएगा? R cube is three r square and twelve r square and twenty four r square S pi, that is twenty four r square, twenty four r square, r square S pi. This is the complete. ये आफ्टर डिफ्रेंसिएशन, तो ये डिफ्रेंसिएशन वाला साइन भी हटा दो आप, ये मैंने हटा दिया, ठीक है। ये सेकंड डेरिवेटिव हो गया। और आर स्क्वायर की वैल्यू आपने यहीं पे एस अपॉन फोर पाई है। आप जैसे ही आर स्क्वायर को S upon four pi put करोगे, देख लो r square is S upon four pi, so at r square is equal to S upon four pi, तो हमारा जो सेकंड डेरिवेटिव होगा बी स्क्वायर डबल डैश, यहाँ पे जब पुट करोगे one by nine two S square minus twenty four in place of r square S upon four pi into S pi, pi से पाई कैंसिल होगा, फोर सिक्स टाइम्स हो जाएगा, सिक्स एस स्क्वायर हो गया और टू एस स्क्वायर से माइनस होना है, that is one by nine six x S square, that is minus four S square. S is the surface area, total negative ही आना है, that means r square is equal to S upon four pi is the point of maxima. ये तो सॉल्यूशंस कितने, this is the point of maxima, यहाँ तक तो आप हो गया। अब हमें जो प्रूफ करना है उसको भी देख लेते हैं। आर स्क्वायर आ चुका है आपके पास, that means ultimately हमने क्वेश्चंस को काफ़ी कुछ सॉल्व कर लिया। ओके, सो आर स्क्वायर की वैल्यू आई एस अपॉन फोर पाई। अब यहाँ से सेमी वर्टिकल एंगल का क्या कनेक्शन है देख लेते हैं। आपको मालूम है कि ये हमने ये बनाया हुआ था, this is the semi vertical angle theta, this is R, this is H and this is L. So sine theta basically हमें चाहिए, तो पहले हम टेन थीटा एक कोई सा निकाल लेते हैं, टेन थीटा ही निकाल लेते हैं, वहाँ से साइन थीटा ईजिली आ जाएगा। तो tan theta we know that this is R by H, यही तो है पी बाई बी। आर की वैल्यू, एच की वैल्यू, एच के साथ मैंने काफ़ी कुछ सब्सटीट्यूशंस किए हैं, तो एच की वैल्यू हमें बेसिकली यहाँ पे पुट करनी है। And we know that R upon H is under root L square minus R square, this is H. L square की वैल्यू भी आपको याद होगा, हमने पुट की थी एस के फॉर्म में, उसी को फिर से पुट करते हैं। So finally tan theta is equal to R upon in place of H, in place of L we have, यहाँ पे आपको मैं वापस दिखा देता हूँ, ये है ये वाला, यहाँ पे हमने ये पुट किया था। देखो ये क्या था, पाई आर स्क्वायर एच, एच की वैल्यू यही तो थी, ये पूरी कंप्लीट, और ये यहाँ से सिंप्लीफिकेशन भी हमने किया था स्क्वायर के फॉर्म में। तो ये सारी वैल्यू जब मैंने पुट की थी तो ये बी स्क्वायर कर दिया, अंडर रूट में वैल्यूज़ क्या आ रही थी, एस स्क्वायर माइनस ये कैंसिल हो गया था, देखो ये वाला पार्ट तो कैंसिल हो जाता है, इससे कैंसिल हो गया था ये, S square minus two S pi R square, pi R square यही तो था, upon pi square R square. अब वैल्यू पुट कर लेना, फिर से, फिर से पुट करने की ज़रूरत नहीं है, आपने कॉपी में देख सकते हो। तो this is finally S square minus two S pi R square, यही थी। This is L square minus H square, L square minus R square, ये वैल्यू आपको फर्स्ट वाले में मिल जाएगी। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, आर स्क्वायर के प्लेस पे जो पॉइंट आया हुआ है आर स्क्वायर की जो वैल्यू आई हुई है आर स्क्वायर की, that we have to, यहाँ पे अपॉन भी है, अपॉन है पाई स्क्वायर आर स्क्वायर। थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करके आपको पिक्चर दिखा देता हूँ। जब आप सिंप्लीफिकेशन करोगे so pi square R square का अंडर रूट क्या हो जाएगा, पाई आर, और ये न्यूमरेटर्स में मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा, that is pi R square, इसका अंडर रूट पाई आर आएगा और ये न्यूमरेटर में शिफ्ट होगा pi r into r, that is pi r square upon under root S square minus two S pi R square. बहुत सिंपली सिंपल है अगर आपने खुद से कर लिया। आर स्क्वायर जहाँ जहाँ है उसको सिंपली आप पुट कर दो, आर स्क्वायर की value S upon four pi. So tan theta is equal to pi, in place of r square we are going to put s upon 4 pi, that is point of maxima, under root s square minus 2s pi r square के प्लेस पे फिर से s upon 4 pi put कर देते हैं, ये अंडर रूट में, तो पाई कैंसिल, 4 2 सा कैंसिल, ओके, यहाँ से भी पाई कैंसिल, ये हो गया s upon 4 numerator and denominator is s square minus s square by 2, that is s square by 2 under root. और इसको आप जब सिंप्लीफाई करोगे तो ये बेसिकली होगा one upon four, one upon four into one upon root two, और आफ्टर सिंप्लीफिकेशन tan theta क्या हो जाएगा, One upon four that is two root two. अरे ये था one by four into one by root two, ये आपने कैंसिल कर दिया यहाँ से, तो ये टू रूट टू आ गया। ठीक है, बहुत कंफ्यूज मत हो। अब tan theta की value one upon two root two आ गई है, तो आपको मालूम है साइन थीटा क्या हो जाएगा। सिंपल एफर्ट से यहाँ पे ट्रायंगल बना लो, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, अदरवाइज फार्मूला भी यूज़ कर सकते हो। This is tan theta, one upon two root two means if theta is this, this, this is one and this is two root two, और दोनों का स्क्वायर सम, that means ये वाली साइड कितनी हो जाएगी थ्री, टू रूट टू का स्क्वायर करोगे कितना होगा एट, और उसमें वन ऐड करोगे नाइन, अंडर रूट लोगे थ्री। अब यहाँ पे साइन थीटा क्या हो जाएगा, sine theta is one by three, that means theta is equal to sine inverse one by three. इसलिए क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड होता है, कैलकुलेशन थोड़ी सी ज़्यादा है नॉर्मल क्वेश्चन से। ओके, तो देख रहे हैं आप ये कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद चलते हैं आपके गूगल क्लासरूम में और वहाँ देखते हैं। हाँ, इंट्रोडक्शन ऑफ, uh, इंटीग्रेशन काफ़ी अच्छा है, आप थोड़ा सा स्टार्ट करना अपने लेवल पे, अदरवाइज़ मैं कल स्टार्ट करूँगा, कल मंथ। और इंटीग्रेशन में ट्वेंटी डेज़ में हमारा टारगेट होगा ट्वेंटी अगर ट्वेंटी सितंबर तक इंटीग्रेशन को कंप्लीट करना। जैसे इंटीग्रेशन खत्म होगा फिर आपका सिलेबस नॉर्मल हो जाएगा, आराम से चलता जाएगा। और हमारा टारगेट रहेगा थर्टीएथ नवंबर तक सिलेबस को ख़त्म करना, और यही टारगेट हर साल होता है। हर साल हम अक्टूबर में ख़त्म करते थे और इस बार कोविड के चलते हम एक महीने और थोड़ा सा डिले करेंगे। बट अगर बीच में कुछ और होता है तो हम फिफ-, fifteen October, fifteen October plus fifteen November, okay, तो मिड ऑफ नवंबर हमारा टारगेट होगा। तो टू एंड हाफ मंथ हो गई। सेकंड बुक में बहुत ईजी चैप्टर्स हैं, सिर्फ आपको फर्स्ट चैप्टर में थोड़ा सा टाइम देना होता है, बाकी चैप्टर्स बहुत आसान है। तो जो मेन चैप्टर था आपका चैप्टर नंबर सिक्स, उसमें भी मेन एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट फाइव और मिसलेनियस, यहाँ से आपके टेन मार्क्स फिक्स हो जाते हैं अगर आप इन्हें सीख गए होंगे। तो अभी मैं गूगल क्लासरूम में आपको लिए चलता हूँ। ये गूगल क्लासरूम वाले एरिया में हम आ चुके हैं। हाँ, क्वेश्चन जो लास्ट एग्ज़ाम में दिए थे तो उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट आपको लगेगा, टेन क्वेश्चन थे एमसीक्यू, तो अभी एक्सप्लेन कर दूंगा। पहले ये दिखाना बहुत ज़रूरी है कुछ स्टूडेंट्स को। आ, अंशुल पे ही चल जाते, अंशुल पे जाता हूँ मैं। अंशुल, ये अंशुल की प्रोफाइल खुल गई अभी तक मैथ्स की, ठीक है। टेंजेंट नॉर्मल का इसके इसने टेस्ट दिया है, एक्सरसाइज सिक्स पॉइंट फाइव जिसकी ड्यू डेट आपको दिखाई दे रही है ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त थी, अभी तक मिसिंग है, इसने सबमिट नहीं किया है। टेस्ट असाइन किया था, हालांकि टेस्ट को भी मैंने एक टाइम लिमिट दे रखा था, लेकिन आपकी प्रॉब्लम ढेर सारी थी, तो टेस्ट इसको अभी असाइन है और यहाँ पे देखना हाँ यहाँ पे कुछ इसने सबमिट किया हुआ है थोड़े थोड़े बहुत कम चीज़ें सबमिट की हुई हैं। एक्सरसाइज 2.1 ड्यू थी ट्वेंटी नाइन्थ को, यहाँ पे कोई भी फोल्डर इसका नहीं है। तो मैंने ऐसे ही रिटर्न कर दी है। उसके बाद फिर से आते हैं क्लास क्वेश्चंस, एक था, एक क्वेश्चन इसने दे दिया है। मीन्स काफ़ी चीज़ें आपने पूरे वन एंड हाफ मंथ में देखो ना क्या किया है। एक एक्सरसाइज 5.2 मैंने बोला था और उसके बाद सिक्स एक्सरसाइज में इसने कुछ क्वेश्चंस किए हैं। तो अंशुल तो कुछ बेटर है, मैंने एक रैंडम एग्जांपल लिया था, बट आप जितने आप देख सकते हो सारा रिकॉर्ड है डेट वाइज और टाइम वाइज। और भी कुछ स्टूडेंट को मैं बता देता हूँ, आयुष की बात कर देते हैं। ये अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके इंटरनल मार्क्स यूँ ही लग जाएंगे, आप पंक्चुअल भी नहीं रहोगे, तो आयुष को देते हैं टेस्ट वन, अभी असाइन किया गया है, यहाँ पे देख लेते हैं, इसने कुछ भी अभी तक मेरे पास नहीं दिया है। Exercise 6.1 missing, tangent and normal, post your solution here, do not send on WhatsApp. WhatsApp पे इसने भेजा था, मैंने चेक कर दिया था, थर्टीन मार्क्स आए थे। तो यहाँ पे भी भेजना है आपको, क्योंकि यहाँ अभी पर ड्यू दिखा रहा है। 6.5 में इसने रिटर्न कर दिया है, कुछ भी फाइल नहीं थी, इसने अभी तक एक टेस्ट दिया हुआ है, वो भी व्हाट्सएप पे, यहाँ पे कोई रिकॉर्ड नहीं है इसका। चैप्टर नंबर सिक्स मैंने दिए थे क्वेश्चंस, वो भी इसने not handed in किया है। 6.5.2 दिया था मैंने, नहीं किया इसने। टारगेट इससे पूछा गया था, जिसके पास कोई टारगेट ही नहीं है इस स्टूडेंट के पास, कितना अच्छा है आपके पास टारगेट भी ना हो, क्यों पढ़ रहे हो मालूम ही नहीं है। क्लास क्वेश्चंस मैंने बोला था पोस्ट करने के लिए, ये भी नहीं किया इन्होंने। अटेंडेंस एक दो बार मैंने जो स्टार्टिंग में डाली थी, तो यहाँ पे कुछ नहीं है। और एक सबसे पहले मैंने 5.1 बोला था जब गूगल क्लासरूम इंट्रोड्यूस हुई थी जून में, तो इसके अगर आप देखे जाएँ तो इसके पास कोई फोल्डर नहीं है। अब अगर ये बोले कि मैंने सर दिया है, कोई भी कुछ भी बोले, तो ट्वेंटियथ मई से लेके आज तक इसका कोई भी वर्क इस पर नहीं है, एक भी सिंगल नहीं दिए। तो ये है Ayush ji, eleventh sorry twelfth में पहुंच चुके हैं। तो ये ट्वेल्थ कॉमर्स आर्ट्स का हाल है, जहाँ पे आर्ट्स वालों से एक्सपेक्टेशन की जाती है कि उनको बहुत अच्छा लगता था मैथ्स, इसलिए आए हैं। ओके, तो कुछ ऐसे मैंने रैंडमली सेलेक्ट कर लिए। आप ऐसा आपको लगता है कि मैं यहाँ पे कुछ भी नहीं चेक कर रहा हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा। और कुछ स्टूडेंट कितने डिसेंट हैं उसको भी आप देख सकते हो। Muskan Chandra, test of tangent and normal properly submit कर दिया था। एक्सरसाइज के सेवनटीन एटीन क्वेश्चन सबमिट कर दिए हैं। 6.2 एक्सरसाइज थी इसने, ये भी मिसिंग में है। ओके, एक्सरसाइज 5.2 दी गई थी, इसने सबमिट कर दी थी। टारगेट मैथ्स में पूछा गया था, इसने बता दिया था। क्लास क्वेश्चंस इसने दे दिए थे, बट एक दो क्वेश्चंस अभी भी इसके 6.5 जैसे मिसिंग हैं। तो आपका हर चीज़ अगर आप थोड़ी सी मिस्टेक करते हो सारी चीज़ें आपकी प्रॉब्लम। निकिता पे चलते हैं। निकिता ने यहाँ पे हंड्रेड इन आ जाएगा।
एक टेस्ट वाला भी सबमिट कर दिया है, ये देखो एक्सरसाइज 6.5 भी सबमिट कर दिया है, टेंजेंट नॉर्मल भी कर दिया है, 17 18 क्वेश्चन भी कर दिए हैं, एक्सरसाइज 6.2 दी गई थी ये भी कर दिया है, और अटेंडेंस भी दे दी है। That means ये सारे किए हुए हैं मैंने। तो दो, आप लास्ट टू मंथ में देखो तो मैंने बहुत कम होमवर्क आपको दिया है, फिर भी आप ऐसा मिसयूज़ कर रहे हो। आप सोच रहे हो कि सर तो कुछ देखते नहीं तो बहुत अच्छी बात है, तो देख लो फिर सारा रिकॉर्ड तो रहेगा ही, मुझे नंबर तो इसी बेस पे देने हैं। पिंटी ने भी ऐसे सारे ने कुछ ना कुछ किए हैं, लेकिन कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक तो कुछ नहीं किया। तो सितंबर आ चुका है, सितंबर में मैं यही आपको सारा सजेशन दूंगा जो दिया जा रहा है वो कर लो। 6.5 और मिसलेनियस आप अपना असाइनमेंट वहाँ पे देख लिया करो, मैं बार बार क्लास में नहीं बताऊंगा कि आपको करना है कि नहीं करना है। आप go and check in Google classroom, वहाँ पे प्रॉपर आ जाता है आपको कौन सा वर्क असाइन किया गया, that is assignment. Assignment के नाम से क्वेश्चंस आ जाते हैं, ठीक है। तो असाइनमेंट आपको करना होता है। क्विज है तो क्विज में क्वेश्चंस होते हैं, वहाँ करना होता है, या फिर मैं कोई भी टेस्ट लेता हूँ जैसे लिंक दिया था वैसे ले लेंगे। आगे भी आप आओगे तो आपका जो हाफ ईयरली टेस्ट होना है लिंक के थ्रू होना है, एक लिंक दिया जाएगा उस पर आप जाओगे और एक पर्टिकुलर टाइम लिमिट में उसको फिनिश करना है। हाँ, कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको तो आप पहले क्लास टीचर को और या सब्जेक्ट टीचर दोनों को इन्फॉर्म करोगे, सर मेरी प्रॉब्लम इतने दिन से नेटवर्क ही चल रही है। एग्जाम के टाइम में तुरंत प्रॉब्लम आएगी तो उसका ना मेरे पास सोल्यूशन है ना आपके पास, तो आपको वहाँ पे कंसीडर किया जाएगा कि आपने टेस्ट दिया और आपको टेस्ट नहीं आ रहा था इसलिए सबमिट नहीं किया। तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा अपने आप को चेंज कर लो, बहुत ढेर सारे नाम हैं ऐसे। विजय है, विजय को भी देख लेता हूँ मैं। विजय, विजय ने देख लो, विजय ने 5.1 एक्सरसाइज नहीं की, अटेंडेंस तो एक दो मैंने बीच में की बोली थी, तो विजय की भी सारी चीज़ें मिसिंग हैं। ये हैं Vijay Kumar, eleventh twelfth commerce, बार बार इलेवेंथ निकल रहा है, फीलिंग नहीं दे पा रहे हो ना ट्वेल्थ के बच्चों को बोलना ही नहीं पड़ता, वो हमसे पहले ही पोस्ट कर देते थे। ये लास्ट वाली बैच का हाल था, इसलिए मैंने किसी भी बच्चे से कोई एक्सक्यूज़ ही नहीं लिया लास्ट वाली बैच को। लेकिन आप लोग ठीक है, कोरोना का थोड़ा सा है, बट कोरोना में ऐसा मत सोचो कि कुछ भी आपकी चेकिंग नहीं हो रही है। आपके लिए थोड़ा सा और ज़्यादा पंक्चुअल होना पड़ेगा, क्योंकि क्लास होती था तो मैं बोल देता ड्यू डेट में साइन कर देता, बैक डेट में देख लेता नहीं स्टूडेंट पंक्चुअल है, वहाँ पे आपका फेवर कर लेता। यहाँ पे कौन करेगा, यहाँ पे कोई नहीं करेगा। तो आपको सारी चीज़ें सिस्टमेटिकली पोस्ट करनी है, क्लियर। हाँ, मैं नहीं चेक कर पा रहा हूँ क्योंकि आप, आप जब एक पीडीएफ नहीं भेज पा रहे हो तो मैं 54 पीडीएफ कैसे ओपन करके उसको सेव करना होता है टीचर्स की तरफ से, चेक करना फिर सेव करना। सेव करने के बाद मतलब आपका टू टाइम्स एक स्टूडेंट का मेरा वर्क है और 54 टाइम्स मीन्स 100 टाइम्स आपसे ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। बट आप अपने लेवल पे तो कर सकते हो ना, आपको तो सिर्फ पाँच ही सब्जेक्ट के करने हैं, तो पांच सब्जेक्ट की पीडीएफ भेज दिया करो। और मेरा अगर मैथ्स से कंपेयर करोगे तो मैथ्स का तो मैं बहुत कम देता हूँ आपको, छोटे छोटे क्वेश्चन दे रहा था, बट अभी पूरी एक्सरसाइज मिसलेनियस मुझे चाहिए, आपको गूगल क्लासरूम में पोस्ट शाम तक मिल जाएगा। कल स्टार्ट करेंगे हम इंटीग्रेशन।
इंटीग्रेशंस स्टार्ट करेंगे और वहाँ पे हम कंप्लीट कर लेंगे इंटीग्रेशंस में क्या क्या हमें पढ़ना है। ओके, तो कुछ स्टूडेंट्स ने लिंक के थ्रू आंसर दिया है, कुछ ने टेस्ट किया है। अचरज, इसका टेस्ट मैं ओपन करता हूँ। अब जेपीजी फॉर्म में मत भेजा करो, अब जेपीजी फॉर्म ओपन ही नहीं होगी तो मैं आपको दिखाऊंगा क्या, बहुत टाइम लेता है। पीडीएफ फॉर्म ईजिली ओपन हो जाती है, इसलिए मैं पीडीएफ फॉर्म को सजेस्ट करता हूँ कि आप पीडीएफ फॉर्म दिया करिए। अभी आपको भी टाइम दिया जाएगा, कैमरा ऑन करके आप बता देना क्या प्रॉब्लम्स आ रही है। अदरवाइज़ नॉर्मल जैसे अटेंडेंस होती है वैसे ही होगी, बट एक मिनट का वेट करो, मैं अगर ओपन हो जाता है किसी भी स्टूडेंट्स का तो मैं आपको डिस्कस कर देता हूँ क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस। ओके, जल्दी कुछ के पेरेंट्स से भी बात होगी। आलोक जी, मैं अपने आप को खुद बुला रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए आपका भी वही हाल है। कुछ क्वेश्चंस तो आपने शुरू में किया, सारा due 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 लिखा हुआ है, या तो आप कहीं और पोस्ट कर रहे हो, तो ये भी प्रॉब्लम्स है। मैंने रैंडमली पिक किया है, ऐसा नहीं कि मैंने सेलेक्टेड स्टूडेंट को पिक किया। ऐसे ढेर सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका मैं अभी आपको सारे स्टूडेंट, क्योंकि 54 स्टूडेंट्स हैं, अगर एक स्टूडेंट का चेक करेंगे तो लगभग मुझे एक मिनट लगेगा, तो 54 मिनट्स मुझे चाहिए। अगर आपको सबका चेक कराना है तो चेक बोल दीजिएगा, एक दिन दो दिन इसी की क्लास ले लेता हूँ मैं। अनमोल, अमृतपाल, अनमोल का क्या है? अनमोल देखो टेस्ट नहीं, तो टेस्ट हो सकता है उसने लिंक के थ्रू दे दिया हो। ड्यू ड्यू जहाँ पे भी ड्यू लिख रहा है that means इसने यहाँ पे सबमिट नहीं किया, कोई भी अटैचमेंट नहीं है। तो अनमोल जी आपका भी वही हाल है जो आयुष का था, तो आप देख लेना। सर इंटरनल मार्क्स सर कम दे रहे हैं, अब मैं कौन सा बेस बनाऊँ आपको, क्योंकि ऑनलाइन में आपका जो वर्क है वही रिफ्लेक्ट करेगा, ठीक है। तो सबमिट करते रहिए, कोई प्रॉब्लम है मैंने इतनी आपको छूट दे रखी है। कुछ स्टूडेंट पूछते रहते हैं और उनका आंसर भी मैं टाइमली सबमिट कर देता हूँ, बट आपको ये सारा कुछ चेक करना। तो ये था, और जो भी सॉल्यूशंस हैं लास्ट क्वेश्चंस के, I hope अगर आप में से कोई आ, किसी को बेहतर ढंग से आता है तो डिस्कस कर लीजिए, अदरवाइज मैं उसके आंसर्स तो आपको भेज ही दूंगा, ठीक है। Okay, so go and start attendance and leave the class. जैसे ही आपके अटेंडेंस हो जाते हैं आप क्लास को लीव कर दोगे। जो भी क्लास में बना रहेगा that means उसने ऑफ करके कहीं पे घूम रहा है। यही सजेशन उसके लिए है कि थोड़ा सा अपने आप को चेंज करो। Thanks to all.